नमस्कार दोस्तों, हाउस इलेक्ट्रिक वायरिंग का सामान लेने के लिए हम मार्केट आ चुके हैं और हमारा सारा सामान आप देख सकते हैं कि पैक हो चुका है और इसके साथ साथ हमें रेट लिस्ट मिल चुकी है। तो चलिए एक एक करके हम आपको दिखाते हैं कि हमें कौन सा सामान कितने रुपए में मिला। तो सबसे पहले यदि हम फोर एम बोर्ड की बात करें तो आप देख सकते हैं कि इस छोटे वाले बोर्ड को हम फोर एम बोर्ड बोलते हैं। और यदि हम इसके प्राइस की बात करें तो ये मार्केट में आपको साठ रुपये से लेकर सत्तर रुपये का मिल जाएगा। बट यदि हम स्पेशली इसकी बात करें तो ये हमें पैंसठ रुपये का एक पीस मिला हुआ है। नेक्स्ट यदि हम सिक्स एम बोर्ड की बात करें तो आप देख सकते हैं कि ये हमारा सिक्स एम बोर्ड है, आप इसको अच्छे से देख लीजिए। और यदि हम इसके प्राइस की बात करें तो ये मार्केट में आपको अस्सी रुपये से लेकर नब्बे रुपये के बीच मिल जाएगा। और यदि हम स्पेशली इसकी बात करें तो ये भाई हमें अस्सी रुपये का मिला हुआ है। नेक्स्ट यदि हम एट एम बोर्ड की बात करें तो आप देख सकते हैं कि इसको हम एट एम बोर्ड बोलते हैं, ठीक है। और यदि हम इसके प्राइस की बात करें तो मार्केट में आपको अस्सी रुपये से लेकर सौ रुपये के बीच ये आपको आराम से मिल जाएगा। और यदि हम स्पेशली इसकी प्राइस की बात करें तो ये हमें नब्बे रुपये का एक पीस मिला हुआ है। आपके एरिया में क्या रेट है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट यदि हम ट्वेल्व एम बोर्ड की बात करें तो आप देख सकते हैं कि इसको हम ट्वेल्व एम बोर्ड बोलते हैं। और यदि हम इसके प्राइस की बात करें तो मार्केट में आपको एक सौ पच्चीस रुपये से लेकर एक सौ पचास रुपये के बीच ये मिल जाएगा, क्योंकि मार्केट में बहुत सारी कंपनियां होती हैं और प्रत्येक कंपनियों का जो रेट होता है वो अलग-अलग होता है। तो एक रेंज मैं आपको बता रहा हूं कि एक सौ पच्चीस रुपये से लेकर एक सौ पचास रुपये के बीच किसी भी कंपनी का, अच्छी से अच्छी कंपनी का आपको मिल जाएगा। और यदि हम स्पेशली इसकी प्राइस की बात करें तो ये हमें एक सौ पच्चीस रुपये का एक पीस मिला हुआ है। नेक्स्ट यदि हम जंक्शन की बात करें तो आप देख सकते हैं कि इसको हम जंक्शन बोलते हैं। और यदि हम इसके प्राइस की बात करें तो आपको मार्केट में पंद्रह रुपये से लेकर पच्चीस रुपये के बीच मिल जाएगा। और यदि हम स्पेशली इसकी प्राइस की बात करें तो ये हमें पंद्रह रुपये का एक पीस मिला हुआ है, ठीक है। बहुत सारी कंपनियां हैं बीस पच्चीस में भी बेचती हैं, क्योंकि मार्केट में बहुत सारी कंपनियां हैं तो प्रत्येक का रेट थोड़ा कम ज़्यादा रहता है। नेक्स्ट यदि हम पच्चीस एम एम पाइप की बात करें तो आप देख सकते हैं कि ये पच्चीस एम एम पाइप है जो कि दीवार में लगने वाली पाइप है, ठीक है। और यदि हम इसके प्राइस की बात करें तो ये हमें पचास रुपये का एक पीस मिला हुआ है। और इसकी साइज़ की बात करें तो ये पूरा दस फीट लंबा है, ठीक है। नेक्स्ट यदि हम ट्वेंटी एम एम पाइप की बात करें तो आप देख सकते हैं कि ये हमारा ट्वेंटी एम एम पाइप है जो कि दीवार में लगने वाला पाइप है। और यदि हम इसके प्राइस की बात करें तो ये हमें पैंतालीस रुपये का एक पीस मिला है और एक पीस का जो लेंथ है यानी कि लंबाई है वो पूरी लंबाई दस फीट है। नेक्स्ट यदि हम ट्वेंटी फाइव एम एम यानी कि पच्चीस एम एम बेंड की बात करें तो आप देख सकते हैं कि ये पच्चीस एम एम हमारा बेंड है। और यदि हम इसके प्राइस की बात करें तो ये हमें दस रुपये का एक पीस मिला हुआ है। आपको सभी कंपनी का लगभग दस रुपये का मिल जाता है, दस से बारह रुपये प्रत्येक कंपनी का, ठीक है। इससे ज़्यादा अंतर आपको बेंड में कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। नेक्स्ट यदि हम ट्वेंटी एम एम बेंड की बात करें तो आप देख सकते हैं कि ये हमारा ट्वेंटी एम एम बेंड है। और यदि हम इसके प्राइस की बात करें तो ये हमें आठ रुपये का यानी कि आठ रुपये का एक पीस मिला हुआ है। नेक्स्ट यदि हम MCB box की बात करें तो आप देख सकते हैं कि घर की वायरिंग कराते समय ही कुछ इस तरीके से MCB box को सेट कराना पड़ता है।
और एक MCB box का जो स्टार्टिंग प्राइस होता है वो लगभग सात सौ रुपये से स्टार्ट होता है और लगभग चौबीस पच्चीस सौ तक जाता है। अच्छी से अच्छी कंपनी का बता रहा हूँ, चौबीस पच्चीस सौ तक जाता है। बट यदि हम स्पेशली इसकी बात करें तो ये हमें बारह सौ रुपये का मिला है, ठीक है। बारह सौ रुपये का हमारा MCB box हो गया, आपको सात सौ रुपये में भी मिल जाएगा मार्केट में। नेक्स्ट यदि हम सी क्लिप की बात करें तो आप देख सकते हैं कि इसको हम सी क्लिप बोलते हैं और इसका उपयोग कुछ इस तरीके से पाइप को दीवार में सेट करने के लिए किया जाता है, जो कि 25 mm पाइप को सेट करने के लिए 25 mm की क्लिप आती है। और यदि हम इसके प्राइस की बात करें तो ये तीन रुपये का एक पीस मिलेगा। नेक्स्ट 20 mm की क्लिप आती है जो कि 20 mm की पाइप को सेट करने के लिए होता है। आप देख सकते हैं कि ये 20 mm की क्लिप है जो कि ट्वेंटी जो कि 20 mm की पाइप को दीवार में कुछ इस तरीके से सेट करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। और यदि हम इसके प्राइस की बात करें तो दो रुपये का एक पीस मिल रहा है। तो सभी का रेट मैंने आपको बता दिया। यदि हम रेट डेट की बात करें, यानी कि इस रेट को मैंने कब पता किया, तो भाई साहब 24 जुलाई 2024 को हमने ये रेट पता किया हुआ है, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना ही। यदि आपको कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए और अपने एरिए का नाम और रेट ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। चाहे जिस चीज़ का आप नाम जानते हो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। अपना ख्याल रखिए और अपने मम्मी पापा का अपने से भी ज़्यादा ख्याल रखिए। इसी भाव के साथ आप सभी से विदा लेते हैं। धन्यवाद।